Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स ये वाली जो necklace की डिज़ाइन थी ना, इसने मेरे थाउजेंड सब्सक्राइबर मेरे YouTube चैनल पर पूरे करवाए थे। तो चलिए इसकी आज डिटेल वीडियो देखते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे तीन लेयर कट की है गियर वायर की, टाइगर टेल वायर भी आप बोल सकते हो उसको। तो उसकी मैंने तीन लेयर यहाँ कट की है और सबसे पहले मैं सेंटर वाली लाइन रेडी कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पे सिक्सटीन एम एम साइज़ की ये डिज़ाइनर बीड ली है, जिसे मैंने सेंटर में लगा दी है। और मैंने यहाँ पर टू एम एम साइज़ की ये गोल्डन बीड मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। तो दोनों साइड हमें इस तरीके से डाल लेना है। उसके बाद मैं ये टम्बल बीड्स ले रही हूँ ग्रीन कलर की। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर ये टम्बल बीड्स लगाते जाऊँगी और ये लाइन को रेडी कर लूँगी। तो मैं यहाँ पर एगेट बीड का यूज़ कर रही हूँ। एगेट बीड मैंने यहाँ पर एट एम एम साइज़ और टेन एम एम साइज़ दोनों ली हुई है। तो सबसे पहले यहाँ पर टेन एम एम साइज़ में डालूँगी और दोनों साइड इस तरीके से डाल लेना है। और बीच बीच में हमें ये टू एम एम साइज़ के गोल्डन बीड मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। और डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पे जो बाद में बीड लगाए हैं वो एट एम एम साइज़ की मैंने लगाई है। तो इस तरीके से लाइन को कंप्लीट करेंगे। और अब मैं ऊपर की और नीचे की ये लाइन को रेडी करूँगी। तो यहाँ पर भी मैं सेंटर जो नीचे के जो पार्ट है उसमें मैं सबसे पहले टेन एम एम साइज़ की ये एगेट बीड डाल रही हूँ। बीड आप कोई सी कोई सी भी ले सकते हो, बट ये डिज़ाइन आप बनाओगे तो बहुत ही अच्छी लगेगी। तो इस तरीके से मैंने नीचे के साइड में आप देख रहे हैं मैंने टेन एम एम साइज़ और एट एम एम साइज़ ऊपर की तरफ लगाई हुई है। और इस तरीके से ये लाइन को रेडी करेंगे। अब मैं यहाँ पे फाइव होल्स कनेक्टर डाल रही हूँ। तो इस तरीके से हमें एक एक होल छोड़ते हुए ये कनेक्टर से मैं पार करूँगी। तो मैं पहले यहाँ पर ये गोल्डन बीड डालना भूल गई थी, तो इससे पहले मैं डाल लेती हूँ। और अब मैं इसे कनेक्टर से पार करूँगी। तो फाइव होल्स कनेक्टर है ये। तो बीच के दो होल्स छोड़ते हुए हमें ये तीन होल्स का यूज़ करना है। दोनों साइड हमें कनेक्टर लगा लेने हैं इस तरीके से। अब ऊपर की साइड भी मैं यहाँ पर बीड लगा लूँगी। तो ये देखिए ये आधे बनने में ही कितनी प्यारी लग रही है। तो ऊपर के साइड हमें कंप्लीट करना है। और ये मैं यहाँ पर थ्री एम एम साइज़ की क्रिस्टल बीड का भी यूज़ करने वाली हूँ। तो सबसे पहले ये गोल्डन बीड मैं यहाँ पर लगा लूँगी। अब मैं यहाँ एट एम एम साइज़ की जो एगेट बीड है उनको डाल लेती हूँ। तो ये सबसे कॉर्नर वाले लाइन में हमें ये तीन बीड मैं डालूँगी, उसके बाद यहाँ इस तरीके से ये मैं इस तरीके से ये डाल रही हूँ, तीन, दो और एक के सीक्वेंस में मैं इसे डाल लेना है। और अब मेरी ये लाइन पूरी हो गई है। अब मैं ऊपर की साइड यहाँ क्रिस्टल बीड लगा लूँगी थ्री एम एम साइज़ की। तो यहाँ पर भी हमें जो बीड की संख्या है उसे सबसे कॉर्नर वाले में बीड कम लेनी है, दो दो या दो दो बीड यहाँ पे घटा देनी है। तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट कर दूँगी कि मैंने कितने क्रिस्टल बीड लगाए हैं ऊपर के साइड तीनों लाइन में, ताकि जो ऊपर हम कनेक्टर यूज़ करेंगे तो वहाँ लाइंस तीनों बराबर रहे। तो इस तरीके से कनेक्टर से हमें ये अटैच करना है। तो गेयर वायर में मैं यहाँ पे लॉक बीड डालूँगी पहले, कनेक्टर के होल से पार करते हुए, यू टर्न करते हुए, लॉक बीड में डालते हुए क्रिस्टल बीड के अंदर डालना है और एक्स्ट्रा वायर को यहाँ इस तरीके से खींचना है और लॉक बीड को प्रेस कर देंगे तो ये लॉक हो जाएगी। एक्स्ट्रा वायर को यहाँ कट कर देना है। बहुत ही सिंपल तरीका है, ये डिज़ाइन सबको बहुत ही पसंद आई थी तो मैंने सोचा इसकी डिटेल वीडियो बनाते हैं। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी थी। अच्छी तो लगी ही होगी क्योंकि उस दिन मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर गेन हुए थे और मेरे थाउजेंड सब्सक्राइबर का टारगेट पूरा हुआ था। ये बहुत ही अच्छे से मैं यहाँ पर कट कर लूँगी वायर को। और ऊपर की साइड में यहाँ पर आ, आप चाहो तो बैकडोर ही यूज़ कर सकते हो, बट मैं यहाँ पर ये लॉक का यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर इसे फिक्स कर दूँगी। तो ये हमारी एगेट बीड की थ्री लेयर की necklace रेडी हो गई है। तो मैं यहाँ पर इसे जंपरिंग जो है ना वो छोटी साइज़ की हो जा रही थी, तो मैं उसका यूज़ नहीं करके यहाँ पर मैं ये गेज वायर से इसे ट्विस्ट करके इस तरीके से यहाँ पर अटैच कर रही हूँ लॉक को, और अच्छे से यहाँ फोल्ड कर देंगे गेयर वायर, गेज वायर को। तो ये हमारी सेट रेडी हो गई है और इसी की मैचिंग का मैंने यहाँ पर ये टॉप्स इयरिंग बना लिया है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी। तो चलिए अब मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.